टीकमगढ़ कांग्रेस पार्टी के प्रदेश प्रवक्ता अवनीश बुंदेला द्वारा एक प्राइवेट होटल में सौजन्य भेंट का आयोजन किया गया। उसमें पार्टी के वरिष्ठ नेता एवं पत्रकारों को आमंत्रित किया गया था। प्रदेश प्रवक्ता अवनीश बुंदेला द्वारा बताया गया कि भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बीडी शर्मा द्वारा जो आरोप दिग्विजय सिंह पर लगाए गए थे वह निराधार निकले हैं। इसको लेकर बीडी शर्मा को उनसे माफी मांगनी चाहिए, लेकिन उनके द्वारा ऐसा कुछ भी नहीं किया जा रहा है और भाजपा सिर्फ लोगों को बरगलाने में लगी हुई है। इसी तरह तमाम आरोप भारतीय जनता पार्टी पर लगाए गए। इस दौरान वरिष्ठ कांग्रेसियों का दर्द सामने आया है। बातों बातों में उनके द्वारा बताया गया है कि उन्हें कहीं ना कहीं तक दरकिनार कर दिया गया है और जो वर्तमान में चल रहा है वह पहले कभी नहीं हुआ। टीकमगढ़ से सुबोध पाठक की रिपोर्ट।
भाई साहब, टीकमगढ़ मेरा घर है, मेरा परिवार यहाँ रहता है, तो मैं तो अक्सर आता रहता हूँ। इस बार मैंने सोचा कि आया हूँ तो आप सब लोगों का मार्गदर्शन लूँ, आपसे मिलूँ, तो यही प्रायोजन था, बाकी मेरा और कोई प्रायोजन
मार्गदर्शन का भी उद्देश्य क्या आगामी चुनाव है?
नहीं। आगामी चुनाव मेरा, मैंने पूर्व में भी कहा है, चाहे ये नगर पालिका का हो या 2023 हो, मेरा कोई इस तरह का ना तो विचार है, ना ही कोई इस तरह का मेरा मन है। ये है कि हाँ, पार्टी को मजबूत करना चाहता हूँ और जहाँ का मैं रहने वाला हूँ तो मेरा पहला फ़र्ज बनता है कि वहाँ पार्टी ज़्यादा मजबूत हो, तो उसके लिए मैं पार्टी का, हर कार्यकर्ता का, हर नेता का सहयोग करना चाहता हूँ, इसीलिए शायद आप लोगों से
प्रदेश की बात तो अलग है, टीकमगढ़ में भी कांग्रेस का रोजाना डाउनफॉल होने का क्या कारण?
ये आपको लग रहा है। टीकमगढ़ की बात करें तो यहाँ कांग्रेस को 63,000 वोट मिले थे, ठीक है, हमारे प्रत्याशी चुनाव नहीं जीत पाए थे, उसके बावजूद भी 63,000 लोगों ने उन पर विश्वास जताया। हाल ही में जो पृथ्वीपुर में भी चुनाव संपन्न हुआ तो वहाँ पर कांग्रेस का वोट बैंक बढ़ा, 69,000 वोट मिले। ठीक है, हम चुनाव हार गए सरकारी मशीनरी के दुरुपयोग से,
टीकमगढ़ और निवाड़ी में 5 विधानसभाएं हैं, जनता ने भरोसे नहीं जताया कांग्रेस पर, पांचों बीजेपी की गई है, क्या मतलब?
हम जीरो पर हैं। नहीं, कैसे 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 जताएगी जनता, क्योंकि चुनाव मुद्दों पर होते ही नहीं है। चुनाव आजकल हो रहे हैं हिजाब पर हो रहे हैं, चुनाव हिंदू मुस्लिम पर हो रहे हैं, मंदिर मस्जिद पर हो रहे हैं, महंगाई पर चुनाव नहीं हो रहे हैं, डीजल पेट्रोल की कीमतों पर चुनाव नहीं हो रहे हैं। तो इस कारण से जनता को भ्रमित करके भाजपा सत्ता हथियाना जानती, लेकिन जनता के विकास से भाजपा का दूर दूर तक कहीं कोई सरोकार नहीं है। 2 दिन की पहले की आपको घटना याद होगी, जिस तरह से आरोन में 3 पुलिसकर्मियों की हत्या की गई, ये कमज़ोर कानून व्यवस्था का सबसे बड़ा उदाहरण है। और उसको प्रपंच रचा गया कि वो जो शिकारी थे वो कहीं ना कहीं कांग्रेस के नेताओं से जुड़े थे, जबकि उसका 8 घंटे बाद स्पष्टीकरण आया, फोटो आए, वो भाजपा के मंत्री महेंद्र सिंह सिसोदिया के लिए ही शायद शिकार करने गए थे और महेंद्र सिंह सिसोदिया से बड़ा ही उनका दोस्ताना निकला। अब कहाँ हैं बीडी शर्मा जी? माफ़ी मांगेंगे प्रदेश से, दिग्विजय सिंह जी से, प्रदेश की जनता से नहीं मांगेंगे, क्योंकि बीडी शर्मा जी और भाजपा के नेता, विधायक, मंत्री गायब हैं, अपना मुंह छुपाते हुए फिर रहे हैं। और यही क्रोनोलॉजी पूरे प्रदेश में चल रही है, देश में चल रही है। जनता भ्रमित होती है और इस तरह से भाजपा चुनाव हथियाती है, जीतती नहीं है। देखिए, चुनाव जीतना दो तरह का होता है, एक जनता का विश्वास जीतना होता है और एक जनता को कहते हैं ना दबाकर साम दाम दंड भेद के द्वारा चुनाव हथियाना होता है। तो भाजपा चुनाव हथिया रही है, चुनाव जीत नहीं, जनता के मन नहीं जीत रही है।
भाई साहब, सुप्रीम कोर्ट ने कहा है पंचायत और उसके लिए फटकार लगाई है नगरीय चुनाव, आपको क्या लगता है अभी हो पाएंगे कि नहीं हो पाएंगे?
देखिए, शिवराज सरकार ने, भाजपा ने ओबीसी वर्ग को उसके एक बहुत बड़े अधिकार से वंचित रखा है। आप देखें, हमने कमलनाथ जी की सरकार ने 27% आरक्षण दिया था और कमलनाथ जी से पहले भी अगर
हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं हमारा चैनल SW24 news. हमारे सारे वीडियो सबसे पहले देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और पास में लगे बेल आइकन को दबाना बिल्कुल भी ना भूलें।